हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Lava Yuva 3 Pro Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फोन की वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फोन में वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम आ रही है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फोन का ये जो कॉलिंग का ऐप है, इस कॉलिंग के ऐप को रीसेट करना है, यानी कि इसका डेटा क्लियर करना है। इसके लिए आपको फोन का ये जो कॉलिंग का ऐप है इसे उंगली से दबा के रखना है। आपका ये छोटा सा पेज ओपन होगा, ठीक है। इस छोटे से पेज में आपको है ना ऐप इन्फो लिखा हुआ अगर दिखाई देता है ऐप इन्फो तो उसे टैप करना है, या फिर सर्कल के अंदर ये जो आई बटन बना है इसे आपको टैप करना है। आपका ना ये ऐप इन्फो का पेज ओपन होगा, इसमें आपको नीचे स्टोरेज एंड कैच का ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक तो क्लियर स्टोरेज का, दूसरा क्लियर कैच का। आपको पहले क्लियर कैच पे टैप करना है, इसके बाद क्लियर स्टोरेज पे टैप करना है। तो आपका ये पेज आता है डिलीट ऐप डेटा का, इसे ओके करना है। तो आपका ये जो नीचे यूजर डेटा और ये कैच है ना, इन दोनों के सामने वाला डेटा ये आपका जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको अपने फोन का एक कॉलिंग का ऐप रीसेट करना है, जिससे आपके फोन की वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का एक बार रीस्टार्ट करना है। इसके लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने पेज आएगा, इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो गया, ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है, ठीक है ना। अब दोस्तों अगला काम ये करना है कि मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। इसके लिए आप देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है फोन की जो नेटवर्क सेटिंग होती है ना, कभी कभार ठीक से काम नहीं करते, जिसके कारण फोन में वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम आती है। तो मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे ये रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे ऊपर ये reset wifi mobile and Bluetooth पे टैप करना है। आपको नीचे की साइड ये रीसेट सेटिंग का ऑप्शन टैप करना है। अब आपको अगले पेज में दोबारा से रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। तो आपको जो है ना थोड़ी देर में नीचे की साइड यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा। यहाँ पे हम थोड़ा वेट करते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा ये देखिए आ चुका है network setting have been reset. इस तरीके से आपको ना फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है, जिससे आपके फोन की वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों अगला कार्य करना यह है कि आपको अपने मोबाइल फोन के ना एपीएन सेटिंग को रीसेट करना है। एपीएन सेटिंग को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। इसमें आपको सबसे ऊपर की साइड ये नेटवर्क एंड इंटरनेट पे आपको टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड मोबाइल नेटवर्क पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड आना है। सबसे नीचे की साइड आपको ये ऑप्शन मिलता है एक्सेस पॉइंट नेम का, इसे टैप करना है। इसका अगला पेज एपीएन का होता है। इसमें सबसे ऊपर थ्री डॉट पे टैप करना है। आपका ये छोटा सा पेज ओपन होता है। इसमें आपको रीसेट टू डिफॉल्ट पे टैप करना है। नीचे आपको यहाँ पे लिखा हुआ आ जाता है, ये देखिए रीसेट डिफॉल्ट एपीएन सेटिंग। इस तरीके से आपको फोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट कर देना है, ठीक है ना। अब दोस्तों अगला काम ये करना है कि आपको अपने फोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे फोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी फोन में अपडेट आ जाता है, हमें कभी बार पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर अगर अपडेट नहीं होता है तो इससे हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ छोटी मोटी कमियां आने लगती हैं। तो फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है, सबसे पहले फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। आपको इस वाले पेज पे है ना कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फोन की वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों अगला काम ये करना है, फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसमें आपको है ना नीचे की साइड सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको ये delete all data factory reset पे टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है ना। तो दोस्तों मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपके फोन की वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।